नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का RipoN Study Point में स्वागत है। तो दोस्तों आज हम लेकर के आए हैं बीएड का सेमेस्टर वाइज जो पेपर हो रहा है उसका सॉल्यूशन। तो जैसे उसके सॉल्यूशन का मतलब यह है कि बीए का जो प्रथम सेमेस्टर होने वाला है, तो प्रथम सेमेस्टर पेपर कोड 010 का है। और प्रश्न पत्र मैं आपको बता दूं, प्रश्न पत्र शिक्षा के मूल तत्व, इकाई एक का परिचय, अध्याय एक शिक्षा अवधारणा और अर्थ। तो अवधारणा और अर्थ, शिक्षा का अवधारणा और अर्थ, इस चैप्टर को आज हम लोग एमसीक्यू के माध्यम से पूरा कवर करेंगे, पूरा इस चैप्टर को, ठीक। तो ऐसे ही दोस्तों मैं पूरा चैप्टर आप लोगों को इसी चैनल पे, इसमें प्लेलिस्ट में आप जा करके ढूंढ सकते हैं। बीएड के प्लेलिस्ट में पूरा ए टू जेड सब सब्जेक्ट, पांचों सब्जेक्ट का फर्स्ट ईयर का मिलेगा। तो चलिए अब शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। तो जैसे कि देखिए दोस्तों, ये दे रखा है पहला क्वेश्चन, किसी राष्ट्र समाज व्यक्ति के उन्नयन का मूल आधार माना जाता है। तो मूलाधार माना जाता है किसे? शिक्षा का। और समाज और संस्कृति को स्वरूप की प्राप्ति होती है, किससे प्राप्ति होती है? शिक्षा से, परिवार से, संपत्ति से, इनमें से कोई नहीं। तो शिक्षा से प्राप्त होती है। किसका आश्रय लेकर राष्ट्र उत्पादनशील और आत्मनिर्भर की तरफ अग्रसर होता है? तो ये स्वतंत्रता, शिक्षा, संपत्ति, राष्ट्रीयता। तो शिक्षा का आश्रय लेकर राष्ट्र उत्पादनशील और आत्मनिर्भर की तरफ अग्रसर होता है। दोस्तों मैं ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ, यहाँ पे सब पे आंसर पे ट्रिक कर दिया है, मैं वैसे आंसर नहीं पा पाया, लेकिन फिर भी आप लोग एकाग्रित मन से यदि सुन रहे हैं, बार बार इसको रिपीट कर रहे हैं, बार बार सुन रहे हैं, तो आपको ऑटोमेटिकली याद हो जाएगा। इसी पर्पज से मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ। आइए अब क्वेश्चन नंबर चार को हम देखते हैं, शिक्षा से। तो शिक्षा से क्या है तात्पर्य आपका? ज्ञान, अनुभव, कुशलता मिलती है, ये सही बात है। ज्ञान व विवेक का उदय होता है, सही बात है। समाज व संस्कृत के स्वरूप की प्राप्ति होती है। यदि आपके पास शिक्षा है तो आप समाज में और संस्कृत में के स्वरूप में प्राप्ति पाते हैं, मतलब समाज में आप रहन सहन के ढंग को समझ पाते हैं। तो ये हो जाएगा उपयुक्त सभी। आगे चलते हैं, पांचवा नंबर क्वेश्चन, वैदिक युग से लेकर आज तक भारत में शिक्षा का मूल अभिप्राय रहा है कि शिक्षा प्रकाश की वह ज्योति है जो जीवन विभिन्न क्षेत्रों में हमारा सच्चा पथ प्रदर्शन करती है। कथन किसका है? तो ये कथन अंबेडकर जी का है। आगे चलते हैं हम लोग छठा क्वेश्चन, शिक्षा वह प्रकाश है जिसके द्वारा बालक की किन शक्तियों का विकास होता है? तो यह है शारीरिक शक्ति, सामाजिक शक्ति, मानसिक शक्ति, यानी कि उपयुक्त सभी सभी प्रकार के शक्तियों का विकास होता है शिक्षा से। मानव को प्राणी जगत के अन्य जीवों से पृथक करने का साधन, यानी कि मानव को प्राणी के अन्य जीवों से अलग कौन सा साधन करता है? तो वो भी है हमारा संपत्ति करता है या परिवार करता है या इनमें से कोई नहीं, या फिर शिक्षा करता है। तो दोस्तों शिक्षा ही मानव जगत को सबसे अलग करता है।
यह है आंसर स। अगला आठवां नंबर क्वेश्चन, शिक्षा शब्द संस्कृत की शिक्ष धातु से बना है जिसका अर्थ है क्या? सीखना, सिखाना, आरंभ करना। यानी कि शिक्षा का अर्थ होता है सीखना, सिखाना, आरंभ करना। उपयुक्त सभी, ये सभी आंसर सही हैं। दोस्तों वीडियो थोड़ा सा लंबा होगा, लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूँ कि जल्दी जल्दी बोल करके आप लोग को कम समय में ज़्यादा कंटेंट दूँ, मतलब कम समय में ज़्यादा क्वेश्चन दूँ। तो अगला दस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। शिक्षा द्वारा मनुष्य की उन अनाह अंतर्निहित शक्तियों का, गुणों का दिग्दर्शन होता है जिसका प्रकट होना शिक्षा के बिना असंभव है। यह कथन किसने कहा था? तो यह कथन देखो दोस्तों, यहाँ पे क्वेश्चन थोड़ा सा विवादित हो जाता है। यहाँ पे दोनों क्वेश्चन सही, एडिसन का, प्रोफेसर डम्बिल का, जेम्स एम्स मैकेंजी का, और इनमें से कोई नहीं थी। यहाँ पे दोनों विकल्प को सही कर रखा है, यहाँ पे देख रहे हैं, लेकिन ये ऑप्शन इसका होगा एडिसन का क्वेश्चन आंसर ये वाला सही होगा। आगे चलते हैं। जॉन ड्यूवी के अनुसार शिक्षा के अंग हैं। जॉन डेवी के अनुसार शिक्षा के तीन अंग हैं। अगर दसवां क्वेश्चन का आप लोग आंसर सही करना चाहते हैं, कुछ और आपको आपके माइंड में आ रहा है तो एक बार कमेंट करिएगा, मैं कमेंट का रिप्लाई जरूर दूंगा कैसे क्या कौन सा आंसर सही है। आगे चलिए बारह नंबर क्वेश्चन पे देखते हैं। शिक्षा के अंग में शामिल है शिक्षा, शिक्षक, शिक्षार्थी, पाठ्यक्रम। जब तक तीनों नहीं रहेंगे तब तक शिक्षा को पाना और शिक्षा देना असंभव है। तो इस तरीके से ये तीनों हो जाएंगे। शिक्षा का अंग कौन कौन? शिक्षक, शिक्षार्थी, पाठ्यक्रम, तीनों। ठीक। और तेरह नंबर क्वेश्चन, शिक्षा की अवधारणा में शामिल है। शिक्षा मानव के विकास का प्रयास है, शिक्षा प्रशिक्षण कार्य है, शिक्षा मार्गदर्शन है, उपयुक्त सभी। तो उपयुक्त सभी शिक्षा अवधारणा में शामिल है क्या? शिक्षा मार्गदर्शक है, शिक्षा मानव के विकास का प्रयास है, शिक्षा प्रशिक्षण कार्य है। ठीक। अब एडु एडुकोट, इसे हम लोग देखेंगे दोस्तों एडुकोटस। तो एडुकोटस का क्या अर्थ होता है यहाँ पे देखेंगे, पढ़ना, प्रशिक्षित करना, या फिर अब दोनों, या फिर इनमें से कोई नहीं, तो दोनों होगा। पढ़ना और प्रशिक्षित करना, यानी कि किसी को पढ़ाना और उसे प्रशिक्षित करना, दोनों का अर्थ एक ही होता है। और एडुकेयर, तो एडुकेयर का मतलब क्या होता है? पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखिए, संवर्धन करना या पालन पोषण करना, तो ये दोनों हो जाता है, संवर्धन करना, एडुकेयर मतलब उसकी केयर करना, एजुकेशन से संबंधित उसका केयर करना, तो उसे संवर्धन करना और पालन पोषण भी करना, ये चीज हो जाएगा। एडुकेयर का अर्थ है, यहाँ पे देखिए, पढ़ाना, संवर्धन करना, बाहर निकालना या उपयुक्त सभी। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों क्या आंसर, देखिए दोस्तों ये जो 16 नंबर क्वेश्चन है इसका आंसर दे रखा है इन्होंने गलत, क्योंकि एडुकेयर का अर्थ अभी आप लोगों ने 15 नंबर में पढ़ा था संवर्धन करना, जो कि इसमें बी वाले ऑप्शन में दिया है संवर्धन करना, लेकिन ये कह रहे हैं बाहर निकालना, तो बाहर निकालना नहीं होगा एडुकेयर का मतलब, क्योंकि एडुकेयर का मतलब संवर्धन करना तो होगा होगा। यहाँ पे हो सकता है ये लिखे रहे हो कि एडुकेयर का अर्थ नहीं है, तो नहीं है में हो जाएगा बाहर निकालना, ये चीज हो जाएगा। अगला क्वेश्चन चलते हैं, यदि आपको कुछ और समझ में आए तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। शिक्षा के शाब्दिक अर्थ में शामिल है, तो शिक्षा के शाब्दिक अर्थ में शामिल है नियंत्रित करना, आगे बढ़ना, सीखना, ये उपयुक्त सभी। दोस्तों इस तो ये तीनों होता है। दोस्तों इन सब बुकों में थोड़ा सा गलती होता है, तो फिर कोई बात नहीं, आप लोग जरूर एक बार सर्च करें या फिर किसी से माध्यम से सीखे समझे, फिर उसे सही आंसर प्राप्त करें, जो कि मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। आगे चलिए, यहाँ पे 18 नंबर क्वेश्चन, शिक्षा के शाब्दिक अर्थ में शामिल नहीं है। जैसे यहाँ पे नहीं लगा दिया ना तो ये चीज होता है, पालन पोषण करना, विकसित करना, संवर्धन करना या इनमें से कोई नहीं। तो इनमें से कोई नहीं कैसे, अब मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। जैसे कि देखिए ये क्या कह रहा है, शिक्षा के शाब्दिक अर्थ में शामिल नहीं है, जो नहीं है यानी कि पालन पोषण करना ये तो शामिल है, ये है शिक्षा के शाब्दिक अर्थ में। विकसित करना ये भी शामिल है शिक्षा के शाब्दिक अर्थ में, संवर्धन करना ये भी शामिल है शिक्षा के विकसित अर्थ में। तो इनमें से कोई ऐसा शब्द नहीं है जो कि शिक्षा के शाब्दिक अर्थ में शामिल नहीं है, ऐसा सब कोई शामिल है, यानी कि ये आंसर नंबर दो हो जाएगा। शिक्षा के शाब्दिक अर्थ, उन्नीस नंबर क्वेश्चन, शिक्षा के शाब्दिक अर्थ में शामिल है, यहाँ पे वही क्वेश्चन फिर दोबारा पूछ दे रहा है शामिल है। तो आइए हम लोग यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे आंसर ऑप्शन क्या है, अ है शिक्षित करना, दूसरा है प्रशिक्षित करना, तीसरा है बाहर निकालना, यानी कि यहाँ पे चारों ऑप्शन सही हो जाएंगे, उपयुक्त सभी, शिक्षित करना, प्रशिक्षित करना, बाहर निकालना, चारों ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएंगे। अब हम दोस्तों देखेंगे इसका, यानी 19 नंबर क्वेश्चन का हो गया उपयुक्त सभी, ऑप्शन नंबर दो। अब आगे चलते हैं बीसवां नंबर क्वेश्चन पे। तो बीसवां नंबर क्वेश्चन का हम देखते हैं, शिक्षा का समानार्थी शब्द क्या है। तो शिक्षा का समानार्थी शब्द देखिए दोस्तों, शिक्षण, निर्देश और उसका से प्रशिक्षण या फिर उपयुक्त सभी। तो ये उपयुक्त सभी शिक्षा का समानार्थी शब्द होता है शिक्षण, निर्देशक, प्रशिक्षण, उपयुक्त सभी, तो ये सभी होता है। शिक्षा का अर्थ चार यच के विकास के संदर्भ में है। तो शिक्षा का अर्थ है मस्तिष्क का विकास होता है, उदय का विकास होता है, हाथ में विकास होता है, यानी ये सब में विकास हो, विकास होता है शिक्षा से। शिक्षा का अर्थ सेवन आर के के विकास के संदर्भ में है, यानी शिक्षा का अर्थ सेवन आर के विकास के संदर्भ में क्या है।
तो दोस्तों इसको हम लोग बताएंगे पढ़ना, लिखना, गिनना या उपयोग सभी। तो शिक्षा सेवन आर के विकास के संदर्भ में ये सभी आता है। अगला क्वेश्चन तेईस नंबर, शिक्षा का अर्थ सेवन आर के विकास के संदर्भ में नहीं है। ये नहीं को डिनोट जरूर करिएगा। इसमें नहीं है में क्या आता है? अधिकारों का ज्ञान, दायित्वों का ज्ञान, मनोरंजन। तो ये सभी आता है शिक्षा के विकास में, यानी कि इनमें से कोई नहीं है। तो ऑप्शन नंबर दो। आगे चलते हैं चौबीस नंबर क्वेश्चन। अब चौबीस नंबर क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं, शिक्षा के क्षेत्र में शिक्षा प्रक्रिया में शामिल तत्व। तो शिक्षा के क्षेत्र में शिक्षा प्रक्रिया में शामिल तत्व कौन कौन सा है? शिक्षा क्यों दी जाती है, उद्देश्य हो गया। शिक्षा किसको दी जाती है, यानी बालक को दी जाती है, और क्यों दी जाती है, ये उद्देश्य हो गया। तीसरा नंबर ऑप्शन, शिक्षा किसके द्वारा दी जाती है? शिक्षक तथा साधन या अभिकरण के द्वारा शिक्षा दी जाती है, यानी कि ये तीनों शिक्षा की प्रक्रिया में जरूरी है, यानी कि उपयुक्त सभी। जॉन ड्यूवी ने शिक्षा को बताया किस, जॉन ड्यूवी ने शिक्षा को किस प्रक्रिया में बताया? द्विमुखी प्रक्रिया, त्रिमुखी प्रक्रिया, बहुमुखी प्रक्रिया, यानी कि त्रिमुखी प्रक्रिया में बताया जॉन ड्यूवी ने शिक्षा को। तो दोस्तों इस तरीके से हमारा दूसरा चैप्टर कंप्लीट होता है। अब यदि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करते जाइए और हमें कमेंट बॉक्स में बताइए कि हाँ सर दूसरा तीसरा क्वेश्चन जो भी चैप्टर चाहिए, ये चैप्टर वो क्वेश्चन, हर एक चीज़ के बारे में मैं आप लोगों को बताऊंगा अच्छे से। तो चलिए दोस्तों हम मिलेंगे अब अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और हर एक वीडियो आप लोगों को ऐसे मिलता रहेगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और प्ले, प्ले लिस्ट में जाकर के हर एक वीडियो आपको मिल जाएगा। चलिए दोस्तों बाय बाय, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।